हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने इस चैनल पे। सो, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग दो और यूनिवर्सिटी के बारे में बात करेंगे जिनका कट ऑफ लिस्ट यहाँ पे जारी हो चुका है, और साथ ही साथ एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसका यहाँ पे आ, अब जो ऑफलाइन काउंसलिंग कह लीजिए या लाइक जो स्पोर्ट राउंड है वो भी स्टार्ट होने वाले हैं। तो उससे पहले हम लोग सबसे पहले बात करते हैं जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा है उसके बारे में। देखिए, इसकी ऑलरेडी तीन लिस्ट जो है वो आपकी रिलीज़ हो चुकी है। उसके बाद इनका फोर लिस्ट भी आज जारी हो चुका है और फाइव लिस्ट के लिए भी इन्होंने यहाँ पर अपडेट कर दिया है कि जो है फाइव लिस्ट कब तक आएगी। तो हम लोग इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं जो शेड्यूल इन्होंने वापस जारी किया है। देखिए, आज जो है यहाँ पे चौदह तारीख है, तो ये फर्स्ट जो ये आपकी फोर लिस्ट है वो जारी हो चुकी है। सोलह तारीख तक आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। जो स्टूडेंट पेमेंट नहीं करेगा उसका नाम आगे नहीं कंसिडर किया जाएगा। सत्रह तारीख को जो वैकेंट सीट है उसका लिस्ट आ जाएगा और अट्ठारह को जो फाइनल लिस्ट है वो जारी होगी और उसका जो पेमेंट वगैरह वो आपको इक्कीस तारीख तक यहाँ पर पे करना है। उसके बाद फिजिकल काउंसलिंग के लिए भी आपको यहाँ पे जो वैकेंट सीट है वो मतलब देखने को मिलने वाला है, स्पोर्ट राउंड जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वो हरियाणा यूनिवर्सिटी में जल्दी ही आपका यहाँ पर जो है वो जारी होने वाला है। बाकी अपडेट के लिए आप बने रहना चैनल पे, अभी काउंसलिंग ख़त्म नहीं हुई है, हम लोग आपको अपडेट करते रहेंगे। अब हम लोग बात करते हैं सेकंड यूनिवर्सिटी के बारे में। फिलहाल इसका जो कट ऑफ है, फोर्थ लिस्ट जो आया है हरियाणा यूनिवर्सिटी का, इस पर क्लिक करके देखते हैं किस किस कोर्स का आया है। तो अभी यही कोर्स है, अभी मॉर्निंग का टाइम है तो ये आफ्टरनून या इवनिंग तक सारे कोर्सेज का आ जाएगा। जिस जिस कोर्स के अंदर सीट वैकेंट है उसका आना ही आना है। फिलहाल मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी का आया है, मास्टर ऑफ आर्ट्स इंग्लिश का है, ये बैचलर ऑफ लॉ एलएलबी जो थ्री ईयर का कोर्स होता है उसके लिए एलएलएम का आया है, मास्टर ऑफ साइंस का है। तो इन्हीं कोर्सेज़ का जो है आपका यहाँ पे जारी हुआ है। बाकी कोर्सेज़ का भी आपका जारी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, शाम तक आपको वेट करना पड़ेगा। तो अब हम लोग नेक्स्ट यूनिवर्सिटी के बारे में बात करते हैं, आपकी यहाँ पे जो केरला यूनिवर्सिटी है उसके बारे में, ठीक है। कर्नाटका का मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। फिलहाल इस वीडियो में हम लोग अब बात कर रहे हैं जो प्रोविजनल लिस्ट आया है, रैंक लिस्ट आया है यहाँ पे जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ केरला के बारे में। तो यहाँ पे आपको आपका जो कोर्स है उसका कट ऑफ मिल जाएगा, आप जो है यहाँ से डाउनलोड इजीली कर पाएंगे। एम ए इंग्लिश के लिए है, ठीक है, हिंदी के लिए है, मैथमेटिक्स, जियोलॉजी, ये केमिस्ट्री, बायो बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, कौन सा आपका कोर्स है यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। अब एक और यूनिवर्सिटी का छोटा सा अपडेट आपको मैं देना चाहूँगा। यहाँ पर जो राजस्थान यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान, तो इन्होंने एक नोटिस यहाँ पर रिलीज़ किया था फीस पे करने वाला, वो तेरह तारीख तक यहाँ पे जो है वो जारी किया कि आप जो है फ़ीस पे कर सकते हो। तो आज इसका जो लिस्ट है वो यहाँ पे आपका यहाँ पर जो है वो आ सकता है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान का जो लिस्ट है वो आ सकता है, आज इसका लिस्ट जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है कि किन किन स्टूडेंट का फाइनली सिलेक्शन हुआ है और कितने स्टूडेंट वेटिंग लिस्ट में रहने वाले हैं, उनका भी यहाँ पर शो कर जाएगा। तो अपडेट के लिए आप लोग रेगुलर वेबसाइट को चेक करते रहिएगा। ओके, अब बात करते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात के बारे में। तो गुजरात का भी जो है गाइज आपका यहाँ पे जो फर्स्ट लिस्ट है वो तो जारी हो चुका है और सेकंड लिस्ट भी आपका आज या फिर कल तक आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एक एक कोर्स का आपको शो करेगा, तो जैसे ही आएगा मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। ओके, सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।